त्योस्तों, आज हम बात करेंगे रीचिंग फॉर दिस्टार्स दी आर्टेमिस एकॉर्ड्स के बारे में ज़रा सोचिए, एक ऐसा भविश्य जहां इंसान चान पर रहे और काम करें ये सिर्फ एक सपना नहीं है आर्टेमिस एकॉर्ड्स थीशों के बीच एक समझोता है जो इस सपने को हकीकत में बिठेलना चाहता है ये एकॉर्ड्स अंतरिक्ष की खोज को शांति पून और जिम्मे थैरी से करने के लिए गाइडलाइन्स सेट करते हैं इन गाइडलाइन्स के जरिए सभी तीश एक साथ काम करने, सुरक्षा सुनिश्चित करने और अंतरिक्ष की खोज में स्थिर्टा लाने के लिए प्रोच्साहित होते हैं Artemis Accords अंतरिक्ष में मानवता के भविश्य के लिए एक साजह विजन का प्रति निधित्व करते हैं इनका उथे थीश अंतरिक्ष में किसी भी तरह के जगडे और गलत फहमियों से बचना है मकसद सिर्फ एक है अंतरिक्ष का इस्तिमाल शांतिपूर्ण कामों के लिए हैं यह समझोता सुनिश्चित करता है कि अंतरिक्ष की खोट से सभी को फायत्या हो Artemis Accords का नित्रित्व अमेरिका नासा के माध्यम से कर रहा है नासा अमेरिका की स्पेस एजेंसी है अमेरिकी विथीश विभागने भी इसमें अहम भूमी का निभाई है उन्होंने इन गाइडलाइन्स को विकसित करने के लिए थ्यूसरे थीशों के साथ मिलकर काम किया है कई थीशों ने Artemis Accords पर हस्ताक्षर किया है ये दीश अंतरिक्ष की खोज को बहुत महत्वपूर्ण मानते है वे अंतरिक्ष में अपने साजह लक्षियों को हासिल करने के लिए एक साथ काम करना चाहते है ये सभी तीश शांतिपूर्ण और सहयोगात्मक तरीके से अंतरिक्ष की खोज के लिए प्रतिबथीद है वे Artemis Accords को आपसी विश्वास और समझ बनाने के एक तरीके के रूप में देखते है यह सहयोग वैज्ञानिक ज्यान को आगे बढ़ाने में मतहेद करता है यह सभी के फायथे के लिए तक्नीकी प्रगती को भी बढ़ावा थीता है एक साजा यात्रा के लिए सिथिधान्त अंतरिक्ष में सहयोग Artemis Accords कुछ महत्वपूर्ण सिथिधान्तों पर बने है यह सिथिधान्त बताते हैं कि देशों को अंतरिक्ष में कैसे काम करना चाहिए एक सिथिधान्त है शांतिपूर्ण उथे थीशे इसका मतलब है कि अंतरिक्ष का इस्तिमाल सिर्फ अच्छे कामों के लिए हो त्यूसरा सिथिधान्त है पार्थरशिता देशों को अपनी अंतरिक्ष गतिविधियों के बारे में खुला होना चाहिए। इंटरोन अपरेबिलिटी एक और महत्वपूर्ण सिथिधान्थ है। इसका मतलब है कि ऐसी स्पेस सिस्टम का इस्तिमाल करना जो एक साथ काम कर सके। आपात कालीन सहायता एक और महत्वपूर्ण सिथिधान्थ है। जरूरत पढ़ने पर देशों को एक ध्यूसरे के अंतरिक्ष यात्रियों की मधिद करनी चाहिए। ये सिथिधान्थ जिम्मे थ्यार और टिकाउ, अंतरिक्ष अन्वेशन सुनिश्चित करते हैं। ये सभी भाग लेने वाले थेशों के बीच सहयोग और पारस्परिक सहायता की भावना को बढ़ावा थेते हैं। के लिए अंतर राष्ट्रिय सहयोग बहुत जरूरी है। जब देश साथ मिलकर काम करते हैं, तो उनमें विश्वास बढ़ता है। विज्ञान और संसाधनों को साज्जा कर सकते हैं। यह सहयोग अंतरिक्ष में बड़ी उपलब्धियों की ओर ले जाता है। शांतिपूर्ण अन्वेशन का मतलब अंतरिक्ष के वातावरण का सम्मान करना भी है। देशों को हानिकारक अंतरिक्ष मलबे को बनाने से बचना चाहिए। उन्हें खगोलिय पिंडों को थिवशित होने से बचाना चाहिए। यह सुनिश्चित करता है कि अंतरिक्ष आने वाली पीडियों के लिए एक मूल्यवान संसाधन बना रहे। धारा पांच खोज के लिए खुले दर्वाजे ग्यान और जानकारी साज्जा करना। प्यानिक डेटा साज्जा करना पारदर्शिता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जब देश अपना डेटा साज्जा करते हैं तो इससे सभी को फायदा होता है। यह नई खोजों और अंतरिक्ष की बेहतर समझ की ओर ले जाता है। धाराच है, मदद का हाद बढ़ाना, अंतरिक्ष में सुरक्षा और सहायता। अंतरिक्ष अन्वेशन खतरनाक हो सकता है। आर्टे में सेकॉर्ड्स सुरक्षा के महत्वपर जोर देते हैं। देश आपात स्थिती में एक दूसरे की मदद करने के लिए सहमत है। इसमें खतरे में फंसे अंतरिक्ष यात्रियों को बचाना भी शामिल है। इंट्रोन परेबिलिटी बहुत महत्वपून है। एकॉर्ड्स सामान्य सुरक्षा मानकों के विकास को प्रोथसाहित करते हैं। ये मानक अंतरिक्ष यान और उपकरणों की विश्वसनियता सुनिश्चित करते हैं। धारा साथ हमारे अतीत की रक्षा हमारे भविश्य को सुरक्षित करना अंतरिक्ष विरासत। आर्टिमिस एकॉर्ड्स अंतरिक्ष विरासत के महत्व को पहचानते हैं। इसमें खगोली या पिंडों पर एतिहासिक लेंडिंग साइट और कलाकृतियां शामिल हैं। ये साइट अंतरिक्ष अन्वेशन के एतिहास को समझने के लिए महत्वपूर्ण है। एकॉर्ड्स दीशों को इन स्थलों की रक्षा करने के लिए प्रोथसाहित करते हैं। उन्हें नुकसान पहुंचाने या तियुशित करने से बचना चाहिए। अंतरिक्ष विरासत को सनरक्षित करने से यह सुनिश्चित होता है कि आने वाली पीडियां पिछले मिश्णों से सीख सकें। अंतरिक्ष विरासत की रक्षा करने में अंतरिक्ष वस्तुओं का पंजीकरण भी शामिल है। देशों को अपने अंतरिक्ष यान और उपग्रहों पर नजर रखनी चाहिए। ये टक्राव को रोकने और अंतरिक्ष मलबे को प्रबंधित करने में मतेद करता है। ये अंतरिक्ष गतिविधियों की दीर्ग कालिक स्थिर्ता सुनिश्चित करता है। धारा आठ, अंतरिक्ष की संपदा को साझा करना सभी के लिए संसाधन अंतरिक्ष संसाधन जैसे चांद पर पानी की बर्फ, मूललेवान है। Artemis Ischords इन संसाधनों के उप्योग का समाधान करते हैं। वे कहते हैं कि अंतरिक्ष संसाधनों का उपयोग अंतरराश्ट्रिय कानून का पालन करते हुए किया जाना चाहिए. इसका मतलब है कि कोई भी तीश खगोलीय पिंडों पर अपना थियावा नहीं कर सकता है। हालांकि तीश अंतरिक्ष संसाधनों का निशकर्षन और उपियोग कर सकते हैं। यह इस तरह से किया जाना चाहिए जिससे पूरी मानवता को फायत हिया हो। एकॉर्ड्स संसाधन उपियोग में अंतरराष्ट्रिय सहयोग को प्रोथसाहित करते हैं। यह सुनिश्चित करता है कि अंतरिक्ष संसाधनों के लाभों को समान रूप से साज़ा किया जाए। यह संसाधनों पर संघर्षों को रोगता है और अंतरिक्ष में शांतिपूर्ण सहयोग को बढ़ावा तीता है। धारा नौ अंतरिक्ष को सुरक्षित और स्वच रखना, संघर्ष और मलबे से बचना। इसमें मिशन के अंत में अंतरिक्ष यान का जिम्मेदारी से निप्टान भी करना चाहिए। स्थिर्ता के लिए अंतरिक्ष यातायाद का प्रबंधन भी महत्वपूर्ण है। इसमें अंतरिक्ष यान के प्रक्षेपन और संचालन का समनवे शामिल है। ये टकराव से बचने और अंतरिक्ष के सुरक्षित और कुशल उपयोग को सुनिश्चित करने में मदद करता है। इन चुनोतियों का समाधान करके आर्टेमिस एकॉर्ड्स का उद्देश्य आने वाली पीडियों के लिए अंतरिक्ष के वातावरण को संरक्षित करना है। धारादेस वे आने वाली पीडियों को सितारों के बीच भविश्य का सपना थेकने के लिए प्रेरित करते हैं। साथ मिलकर काम करके हम ब्रह्मान के रहस्यों को उजागर कर सकते हैं। हम प्रित्वी और उसके बाहर दियोनों जगह सभी के लिए एक उज्वल भविश्य बना सकते हैं। Artemis Accords अंतरिक्ष अन्वेशन के एक नए युग का मार्ग प्रशस्त करते हैं, जो सहयोग, नवाचार और ज्ञान की खोज से प्रेरित है।